दोस्तों, इस video me maine aap लोगों को बताने वाला हूं कि फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड को कैसे पता करें अगर आप फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड भूल चुके हो तो। तो सबसे पहले आपने करना क्या, अपनी मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। तो सेटिंग्स के अंदर आने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है और यहाँ पे आप लोगों को गूगल का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली आपने गूगल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। गूगल के अंदर आने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप लोगों को मैनेज your Google account का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली आपने मैनेज your Google account वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो मैनेज your Google account के अंदर आने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप लोगों को साइड की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली आपने सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे यहाँ पे सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके लास्ट में आ जाना, ठीक है। नीचे की तरफ पासवर्ड मैनेजर का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली आपने पासवर्ड मैनेजर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो पासवर्ड मैनेजर के अंदर आने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप लोगों को फेसबुक डॉट कॉम का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली आपने फेसबुक डॉट कॉम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और आपका जो भी मोबाइल का लॉक होगा आपको यहाँ से ओपन कर लेना है, ठीक है। और आपके फेसबुक अकाउंट का जो भी यूज़र नेम होगा या आपका जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा आपके फेसबुक अकाउंट में, तो यहाँ पर देखने को फर्स्ट में मिलेगा। और जस्ट नीचे में यहाँ पे जो भी आपके फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड होगा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर आप यहाँ पे आई वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे पासवर्ड दिख जाएगा और यहाँ पे आपको कॉपी का आइकन है, सिंपली आपने कॉपी वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो आपके फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड यहाँ से कॉपी भी हो जाएगा। अगर आपको यहाँ पर फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड नहीं मिलता है तो आपने करना क्या है, यहाँ से आपको मिनिमाइज कर लेना और अपने फेसबुक ऐप को ओपन कर लेना है। राइट साइड में कॉर्नर में प्रोफाइल का लोगो या आपको यहाँ पे थ्री लाइन है, इस पे आपने क्लिक कर लेना। फिर आपके सामने इस तरह का पेज आएगा तो नीचे की तरफ आना है और आपको यहाँ पे सेटिंग से प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे फर्स्ट में देखिए सेटिंग से इस पे आपने क्लिक कर लेना है। तो सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज आएगा तो आपको यहाँ पे see more in account centre वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। फिर आपके सामने कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आना है और सिंपली आपने पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। चेंज पासवर्ड पे क्लिक कर लेना है और आपके फेसबुक का प्रोफाइल होगा इस पे आपने क्लिक कर लेना है। फिर आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। फिर आपको यहाँ पर फॉरगॉट your password वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो फिर आपके सामने कुछ इस तरह का पेज देखने को मिलेगा। तो आपके फेसबुक अकाउंट में जो भी फ़ोन नंबर लिंक होगा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर आपका यहाँ पे जीमेल लिंक होगा तो वो भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और आपको यहाँ पे सेंड टू व्हाट्सअप पे क्लिक करेंगे तो आपको कोड जाएगा व्हाट्सअप पे और आपका जो भी फ़ोन नंबर लिंक रहेगा उसी नंबर पे जाएगा। अगर आपका जीमेल लिंक रहेगा तो आप उसी जीमेल पे जाएगा। तो आपको यहाँ पे कोड डाल के अपना एक न्यू पासवर्ड बना लेना, तो आपको अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड भी पता चल जाएगा। फिर भी अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न रहेगा तो मुझे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये video आपको जरूर पसंद आई होगी। तो video को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दे। तो अपना ख्याल रखना, चलते हैं फिर किसी नेक्स्ट video में मिलते हैं।